क्या आपसे makki ki roti बिल्कुल परफेक्ट तरीके से नहीं बन पाती है? इस वीडियो को देखने के बाद आपकी भी बिल्कुल ही फूली फूली makki ki roti बनकर तैयार होगी। makki ki roti बनाने का ये हैक आजकल यूट्यूब पर बहुत ट्रेंड में है। बड़े बड़े यूट्यूबर्स इस प्रोसेस को फॉलो कर रहे हैं। तो सोचा क्यों ना इस प्रोसेस को ट्राई किया जाए। यकीन मानिए, मैंने जब इसे ट्राई किया तो वाकई में मिरेकल है। जिनको makki ki roti, बाजरे की रोटी बनानी नहीं आती, वो भी इस प्रोसेस को फॉलो करके बहुत ही परफेक्ट तरीके से मक्के की या बाजरे की रोटी बना सकते हैं। Hello friends, welcome back to my channel vanita's kitchen. आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान तरीके से makki ki roti कैसे बनाई जाती है वो बताऊंगी। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए देर न करते हुए देखते हैं कि makki ki roti कैसे बनाई जाती है। makki ki roti बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे, उसके ऊपर एक पतीला रखेंगे, इसमें आधा कप पानी डालेंगे, पानी में एक उबाल आने देंगे। इसमें हम डालेंगे स्वादानुसार नमक, इसमें एक छोटी चम्मच ऑयल या देसी घी डालेंगे। मैं यहाँ पर देसी घी का यूज़ कर रही हूँ। धीरे धीरे उबाल आना शुरू हो गया है। एक इसमें अच्छे तरीके से उबाल आ जाना चाहिए, तब हम इसके बाद आगे का प्रोसेस करेंगे। पानी में उबाल आ गया है, बस इसी स्टेज पर गैस का फ्लेम लो कर देंगे। यहाँ पर मैंने एक कप मक्के का आटा लिया है, जिसको मैंने छान लिया है। इस उबलते हुए पानी में मक्के का आटा डालेंगे और इसे चमचे की सहायता से अच्छे से मिला देंगे और बस इसी स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। यहाँ पर हमें पानी और मक्के के आटे का रेशो याद रखना है। जितना हम पानी लेंगे उसका डबल मक्के का आटा लेना होता है। जब हम इसे मिक्स करते हैं तो थोड़ा गाढ़ गाढ़ सा लगता है, मगर घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसे ढककर रख दें पाँच मिनट के लिए, या ये इतना ठंडा हो जाए कि हम इसे हाथ लगा सकें। पाँच मिनट में ये थोड़ा ठंडा हो जाता है ताकि मसलते वक्त हमारा हाथ ना जले। पाँच मिनट हो चुके हैं, मक्के के आटे को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये थोड़ा ठंडा हो चुका है। हमने जो ये मक्के का मिश्रण बनाकर तैयार किया है, इसे किसी बड़े से बर्तन में निकालेंगे। जैसे मक्के के आटे को गूंदते हैं, इसी तरीके से मसल मसल कर डो तैयार करेंगे। यहाँ पर हमें बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करना है। हाथ पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे या घी लगाएंगे, फिर उसके बाद अच्छी तरह से मसल मसल कर एक डो तैयार करेंगे। जैसे हम मक्के का आटा गूंदते हैं, बस उसी तरीके से इसे मसलना है। मक्के के आटे को गूंदने का प्रोसेस गेहूं के आटे को गूंदने के प्रोसेस से अलग होता है। जिस तरीके से मैं कर रही हूँ बिल्कुल इसी तरीके से करना है जैसा कि वीडियो में दिख रहा है। इस प्रोसेस को कम से कम तीन से चार मिनट तक करना होता है, तभी मक्के का आटा अच्छी तरह से गूंद जाता है और रोटियां बहुत अच्छी बनती हैं बिना टूटे।
इसे मसलते हुए यानी गूंदते हुए तीन मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं आटा गूंदकर तैयार है। अब हम चलेंगे रोटियां बनाने के प्रोसेस पर। हमने जो आटा तैयार किया है उसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और एक लोई तैयार करेंगे। अब हम इस लोई को चकले पर रखेंगे और इसे बेलेंगे। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, इसे हम बेलेंगे बेलन से। ना तो हम यहाँ पर पलोथन का यूज़ करेंगे यानी मक्के का सूखा आटा, ना ही तेल का यूज़ करेंगे ताकि चिपके नहीं। ये बेलन से बहुत ही आसानी से बिल जाती है और वो भी बिना चिपके। आप देख सकते हैं चिपक नहीं रही है और वो भी पतली रोटी बनकर तैयार होती है, मगर गेहूं की रोटी से थोड़ी मोटी होती है। अब इसे गरम तवे पर डालेंगे। मैंने तवा पहले से ही गरम कर लिया था। इसे मीडियम फ्लेम पर दोनों साइड से हल्का हल्का ब्राउन होने तक सेक लेंगे। जब एक साइड से सेक जाए तो पलट कर दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। इसी बीच मैंने दूसरी रोटी बेल ली थी, इसे डाल देंगे और अपनी पहली वाली रोटी को डायरेक्ट फ्लेम पर सेकेंगे। makki ki roti गेहूं की रोटी की तुलना में थोड़ी सी मोटी होती है, तो इसीलिए ये थोड़ा सा स्लो प्रोसेस में सिकती है ताकि ये बीच में से कच्ची ना रहे। अगर हम डायरेक्ट हाई फ्लेम पर सेकेंगे तो बीच में से कच्ची रह जाएगी। इसे सेकने के लिए गैस का फ्लेम मीडियम रखें और तब इसे इस तरीके से सेकें जैसे मैं कर रही हूँ। इसे धीरे धीरे घुमाते हुए सेकेंगे। आप देख सकते हैं रोटी कैसे फूल गई है। अगर आप भी इस प्रोसेस को फॉलो करके makki ki roti बनाएंगे तो आपकी भी फूली फूली रोटी बनके तैयार होंगी और वो भी बिल्कुल परफेक्ट। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें कि आपको ये प्रोसेस कैसा लगा। इस वीडियो को देखने के बाद बिगनर्स भी makki ki roti या बाजरे की रोटी घर पर बिल्कुल बहुत ही आसान तरीके से बना पाएंगे। ये देखिए, मैं आपको दूसरी रोटी दिखा रही हूँ, ये भी फूली फूली बनी है। makki ki roti बनाने के प्रोसेस को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक मेरे प्रोसेस से बनाकर देखिए और अपनी फैमिली में सबकी तारीफ बटोरिए। आई होप आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसी ही नई नई और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। आज के लिए बस इतना ही। तब तक खुश रहिए, हेल्दी रहिए।